Komodo Dragon का क्या मतलब होता है और Komodo Dragon दिखने में कैसा होता है और इसकी क्या खासियत होती है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Komodo Dragon को कोमोडो मॉनिटर भी कहते हैं और ये इस तरीके की दिखने वाली एक छिपकली की ही प्रजाति होती है जो उष्णकटिबंधीय वनों जैसे कि इंडोनेशियाई द्वीप, कोमोडो, रिंका, फ्लोरेस और गिली मोटांग में पाए जाते हैं। ये एक मॉनिटर छिपकली की ही प्रजाति है, यानी कि एक बहुत बड़ी छिपकली होती है जो आमतौर पर ज़मीन पर रहती है, लेकिन ये पानी में भी रह सकती है और ज़मीन पर भी रह सकती है। इसकी जो मैक्सिमम स्पीड है वो 20 किलोमीटर पर आवर होती है, लेकिन ये लगातार 20 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से नहीं भागती। जब ये एकदम से भागती है किसी शिकार को पकड़ने के लिए, तब जो इसकी मैक्सिमम स्पीड है वो 20 किलोमीटर प्रति घंटा तक हो जाती है। और जो इसका वजन है वो जो मेल छिपकली है, मेल Komodo Dragon जो होता है, यानी कि जो नर Komodo Dragon होता है, उसका वजन जो है वो 79 केजी से 91 केजी तक होता है, यानी कि जो एवरेज वजन है आप ये कह सकते हैं 85 केजी होता है, यानी कि 85 किलोग्राम होता है। और जो फीमेल होती है उसका वजन जो है, यानी कि जो मादा Komodo Dragon होती है, उसका वजन अड़सठ से तिहत्तर किलोग्राम होता है। ये हम जब वो अडल्ट हो जाते हैं, यानी कि वयस्क हो जाते हैं, तब का हम वजन की बात कर रहे हैं। और जो लेंथ है, यानी कि लंबाई Komodo Dragon की, वो 2.6 मीटर तक हो सकती है, यानी कि जो नर Komodo Dragon है वो 2.6 मीटर्स तक के लॉन्ग हो सकते हैं, जबकि जो फीमेल है वो 2.3 मीटर्स लंबी होती है। और आपको Komodo Dragon देखने में कैसे लगते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।